Hello guys, welcome to Linux essential for hackers playlist. And इस प्लेलिस्ट में आज का नया वीडियो है कि सिस्टम इंफॉर्मेशन जो कि लिनक्स में कैसे देखें हम। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें सिस्टम का वर्जन जानना पड़ता है, लिनक्स कर्नल का वर्जन जानना पड़ता है और सीपीयू आर्किटेक्चर वगैरह ये सब कुछ जानना पड़ता है, होस्ट नेम चेंज करना पड़ता है, तो हम कैसे करें। आज की वीडियो हम वही देखने वाले हैं। तो मैं हूँ एंडी, सो लेट्स स्टार्ट. तो इसके लिए हमें पहले तो टर्मिनल ओपन करना है कंट्रोल प्लस ऑल्ट प्लस टी से। मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ। अब हमारा जो यूज़र है आ, तो अब हमारा जो यूज़र है जो हम अभी यूज़ कर रहे हैं वो है काली, ठीक है। तो इस यूज़र को जैसे हम अभी इस टर्मिनल को कौन सी यूज़र में ओपन किए हैं उसको जानने के लिए हमें whoami दबाना है, ठीक है। Whoami से हमें यूज़र का पता चलता है। अब एंटर दबाओ, काली, ठीक है। तो ये इस कमांड से क्या होता है वो भी जान सकते हैं हम, व्हाट इज़ से, ठीक है। तो इससे क्या होता है, प्रिंट इफेक्टिव यूज़र आईडी। तो इससे क्या पता चलता है, हमें यूज़र का पता चलता है, ठीक है। ऐसे करके हम सभी कमांड्स को देख सकते हैं क्या होता है उस कमांड से। इस व्हाट इज़ कमांड को तो मैं पहले बार बोल भी चुका हूँ पहले वीडियोस में। तो अब नया नेक्स्ट जो कमांड है हमारा वो है होस्ट नेम। होस्ट नेम से क्या होता है, हम हम अभी जो होस्ट में है उसका नाम ये बोलता है। जैसे कि हम अभी काली में है तो ये उसका नाम बोलता है। तो हम ये देख पा रहे हैं कि काली यहाँ पर है, तो हम क्यों ये कमांड्स यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। ये ये तो सवाल आपकी दिमाग में आएगा ही। सो बेसिकली होता क्या है, आ, आप अगर मेटास्प्लॉइट में कुछ एक्सप्लॉइट करो, आपका जो टारगेट का मशीन है उसमें, तो उसमें आपको एक सेशन मिलता है, ठीक है। सो उस, उसमें ऐसे यूज़र्स ग्रुप्स नहीं दिखाते, सिर्फ आप जो लिखते हो वही दिखाते हो और आपका आउटपुट दिखाते हैं, ठीक है। तो आपको ये अगर नहीं दिखाएगा तो आपको पता कैसे चलेगा कि आप कौन सी यूज़र में हो, आप, आप रूट प्रिविलेज में हो या एडमिनिस्ट्रेटिव प्रिविलेज में हो या किसी नॉर्मल यूज़र में हो। तो उसमें हम ऐसे पता लगा सकते हैं होस्ट नेम और whoami से, ठीक है। तो अब हमारा जो नेक्स्ट कमांड है वो है हम होस्ट नेम को कैसे चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी मेरा होस्ट नेम काली है तो उसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं, उसके लिए एक फाइल होता है जो कि ईटीसी में होता है। तो ईटीसी में बेसिकली क्या होता है, जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल है लिनक्स का वो सभी ईटीसी में ही रहता है। आ, उसको हम नैनो से ओपन कर सकते हैं, मैं दिखाता हूँ अभी। तो हम पहले जाएंगे कहाँ, ईटीसी में।
एक रूट डायरेक्टरी है, इसलिए हमें ऐसे जाना पड़ता है। तो अब इससे हम एल एस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं खुल के ही दिखाता हूँ यहाँ पर। यहाँ पर ये जो होस्ट नेम जैसा फाइल है ना, इसके अंदर रहता है हमारा होस्ट नेम, क्या नाम शो करेगा। तो इसको हम ओपन करेंगे, तो इसको हम नैनो से ओपन करेंगे। तो नैनो बेसिकली होता है कि आपका एक टेक्स्ट एडिटर होता है, जैसे कि विंडोज़ में नोटपैड होता है और वर्डपैड होता है, यहाँ पर नैनो होता है, ठीक है। नैनो होता है, भीम होता है। मैं नेक्स्ट वीडियो में वो सब अब बताऊंगा कि कौन से भीम नैनो कैसे यूज़ करते हैं। तो अभी के लिए हम एक बार देख लेते हैं नैनो को, और हम ओपन किसको करेंगे, होस्ट नेम को, होस्ट नेम फाइल को, ठीक है। आप एंटर दबाओ, तो इसमें आप देख सकते हो काली नाम लिखा है, ठीक है। इसको अगर हम चेंज करें तो होस्ट नेम भी चेंज हो जाएगा। तो अभी मैं इसको ऐसे ही छोड़ देता हूँ। ये कंट्रोल एक्स से एग्जिट होता है। तो वहाँ पर जो नाम लिखा रहेगा ये होस्ट नेम दबाने से वही नाम शो करेगा, ठीक है। तो इसको एक बार क्लियर कर लेते हैं, हमें डिफ़ॉल्ट में आते हैं अभी। अब जो नेक्स्ट हमारा कमांड है वो है आईडी। तो तो आईडी में क्या होता है एक बार देख लेते हैं। आईडी में हमारा जो यूज़र्स होता है उसका क्या आईडी होता है, यूज़र आईडी। ग्रुप्स का जो होता है, ग्रुप्स का क्या आईडी होता है वो दिखाता है। और ऐसे बहुत सारे ऐसे आईडीज़ दिखाता है जो आप आपको बहुत इंफॉर्मेशन गैदरिंग में काम लगेगा। सो नेक्स्ट जो ये तो हुआ अब यूज़र्स ग्रुप वगैरह सब जानने के लिए। अब नेक्स्ट है हमारा जो लिनक्स का डिस्ट्रीब्यूशन है उसका वर्जन, उसका नाम कैसे देखें हम। उसके लिए हमें एल एस बी एक अंडरस्कोर रिलीज ए दबाना है, ठीक है। ए का मतलब है ऑल दिखाएगा ये। तो L S B use release का मतलब लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन का जो रिलीज़ होता है उसका ये डिटेल्स दिखाएगा। तो डिस्ट्रीब्यूटर आईडी तो काली दिखा रहा है, मैं काली ओएस यूज़ कर रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन ये दिखा रहा है अभी। रिलीज़ ये कौन सी वर्जन है 2020.1, जैसे कि मैंने अभी अपडेट नहीं किया इसको। और कंट्रोल एल से इसको क्लियर कर देते हैं। इसका तो हुआ लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन का नेम वगैरह देखा है। और भी एक कमांड से हम इसका कर्नल वर्जन भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो कर्नल वर्जन भी किसी किसी टाइम पे काम आती है, जैसे कि आप कोई सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल कर रहे हो तो वो किसी बेसिक जो मतलब आ, कुछ स्पेसिफिक कर्नल पे ही रन होता है, ठीक है। आ, तो हमें वहाँ पर कर्नल वर्जन चेक करना पड़ता है। तो एक बार देख भी लेते हैं ये कौन सी कर्नल पे चल रही है। तो उसके लिए हमें यू यू नेम आर दबाना है।
यूनेम ए दबाना है, ठीक है, सॉरी यूनेम ए दबाना है, ठीक है, इससे कर्नल का पता चलता है। तो अभी आप देख पा रहे हो लिनक्स काली 5.0, 4.0 ये सब दिखा रहा है, डेबियन में चल रही है। हाँ, ये आ, काली जो है वो डेबियन बेस्ड है, जैसे कि उबुंटू भी डेबियन बेस्ड है और पैरोट ओएस भी डेबियन बेस्ड है। आ, ये आप नेट पे सर्च करके देख सकते हो। पर एक होगा कि आप नाम सुने होगे रेड हैट लिनक्स, वो डेबियन बेस्ड नहीं है, ठीक है। तो डेबियन बेस्ड लिनक्स जो होता है उसका नाम मैंने बता दिया पैरोट, उबुंटू, जैसे कि उबुंटू का नाम आपने सुना ही होगा, उबुंटू डेबियन बेस्ड है। और और एक डेबियन बेस्ड है जो कि लिनक्स मिंट, उसका भी नाम सुना होगा। तो इसको हम क्लियर कर लेते हैं। और अगर हम सीपीयू का मतलब सीपीयू का अगर इंफॉर्मेशन देखना चाहते हैं तो इस कमांड से देख सकते हैं, एल एस सीपीयू। तो इसमें आप देख पा रहे हो कि ये 64 बिट में रन हो रही है और मेरा तो राइजन 3 का प्रोसेसर है, यहाँ पर दिखा रहा है। और मैंने इसमें ये वर्चुअल में रन हुई है वी वी एम आर में, ये भी देख सकते हो आप। तो उसमें मैंने दो कोड ही डाला है, तो ये भी आप दिखा दिखा रहा है यहाँ पर। और यहाँ पर जो फोर कोर्स है उसका मेमोरी भी दिखा रहा है, कैचे मेमोरी। तो ये सब इंफॉर्मेशन हम यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आ, कुछ अच्छे अच्छे कमांड्स देखे जिससे हम लिनक्स का और यूज़र का और जो सीपीयू का इंफॉर्मेशन देख सकते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे कमांड्स है पर इसमें ही काम चले जाते हैं बेसिकली सब कुछ। तो एक बार आप ज़्यादातर काम में आती है whoami, I D ये वगैरह, ठीक है। और यूनेम भी कभी कभी आते हैं काम में। तो तब तक के लिए good bye, see you later in next video.